Hello friends, welcome to knitting tutor. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये बहुत ही ब्यूटीफुल सी बूटीज़। ये देखिए, छोटे बच्चों के लिए है ये। इसी मेथड से आप बड़ों के लिए भी बना सकते हैं। ये मैंने डेढ़ से दो साल के, एक डेढ़ साल के बच्चे के लिए मैंने ये बनाई है। अगर आपके बच्चे का पैर थोड़ा छोटा है तो ये दो साल के बच्चे को भी आ जाएगी। अट्ठाईस फंदों से मैंने इसको शुरू किया है। दस फंदे मैंने इसमें यहाँ बंद किए हैं, यानी कि ये अट्ठारह फंदों की socks है। ये बंद करने वाले फंदे तो हमारे बाहर पलट जाएंगे, तो उसी हिसाब से आप इसमें फंदे रखेंगे। अगर आप एक साल या छः महीने के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें दो फंदे कम कर लेंगे। न्यू बॉर्न बेबी के लिए बना रहे हैं तो चार या छः फंदे कम कर लेंगे, यानी कि बाईस या चौबीस फंदे रख लेंगे। उसी हिसाब से हमें इसको बनाना है। और जितने फंदे हम इसमें रखेंगे, ये वाली जो हमारी लाइन होती है, जितने फंदे रखेंगे हम उतनी ही हमें ये लाइन बनानी है। तो ये उसका साइज़ होगा। और ये वाला पार्ट आप बना रहे हैं तो ये दो, एक साल, दो साल, तीन साल तक के बच्चे के लिए आप यही बनाएंगे। उससे बड़ा बना रहे हैं तो आप एक सिलाई एक्स्ट्रा रख लेंगे, यानी कि एक पट्टी एक्स्ट्रा करेंगे। और अगर छोटे बच्चे के लिए बना रहे हैं, जैसे कि छः महीने के लिए बना रहे हैं आप, तो ये मैंने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः रखी हैं, तो आप पाँच रख सकते हैं इसको। या न्यू बॉर्न बेबी के लिए बना रहे हैं आप, तब भी इसको पाँच ही रखेंगे। बस ये वाली लाइन थोड़ी कम ज़्यादा करेंगे, ये वाली लाइन ज़्यादा कम नहीं करेंगे, क्योंकि इसमें एक ही लाइन कम करने में इतना फ़र्क लग जाता है, इसलिए इसमें हमें ज़्यादा फ़र्क नहीं करना है। यहाँ आप ये पॉम पॉम लगाया है मैंने, आप चाहें तो यहाँ कोई बो लगा सकते हैं या बटन लगा सकते हैं। ये पॉम पॉम भी आप चाहें तो सिंगल कलर का लगाएं, चाहे तो आप डबल कलर का लगा सकते हैं, दोनों कलर के धागे लेके। तो इसको बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही इजी है ये बनाने में, बिल्कुल सिंपल तरीके से हमने इसको बनाना है।
Knitting tutor चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
यहाँ मैंने ये अट्ठाईस फंदे डाल के रखे हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, अट्ठाईस फंदे हैं ये हमारे। अब हम इनको, इसको हमने सिंगल धागे से डाला है और ये हमने लूज लूज रखे हैं, टाइट फंदे नहीं डालने हैं आपको। आपको इसमें ढीले फंदे डालने हैं, बिल्कुल लूज होने चाहिए फंदे। वर ओसवाल की ऊन ली है मैंने, ये डबल प्लाई की, ये देखिए, और दस नंबर की मैं इसमें सिलाई ले रही हूँ। अब हम इसको बुनना शुरू करते हैं। दोनों साइड से हमें इसको उल्टा उल्टा बुनना है। पहली सिलाई है ये, इसमें हमने अट्ठाईस फंदे रखे हैं तो हमें अट्ठाईस लाइन बनानी है, यानी कि हमें दोनों साइड से अट्ठाईस लाइन बनानी है। तो इसमें हमें छप्पन लाइन बनानी है, यानी कि फिफ्टी सिक्स रोज हम इसमें करेंगे।
एक सिलाई में हमारी लाइन इस तरफ बनेगी, दूसरी सिलाई में हमारी लाइन इस तरफ बनेगी। तो दोनों तरफ हमें 28 लाइंस बनानी है, यानी कि 56 हम सिलाई करेंगे इसमें। जितने फंदे रखेंगे उसकी डबल सिलाई हमें इसमें करनी है। ये सिलाई हमने पूरी उल्टी उल्टी बना ली। ये हो गई हमारी पहली सिलाई। अब आएंगे दूसरी सिलाई पर। दूसरी सिलाई भी हमें उल्टी उल्टी ही बनानी है। इसी तरीके से हम दोनों साइड से बनाएंगे इसको। देखिए ये एक लाइन इधर बन गई इस सिलाई में, दूसरी सिलाई में लाइन उधर बन गई। इसी तरह से हर सिलाई में दोनों तरफ एक एक लाइन बनती जाएगी और 28 लाइंस तक हमें इसे कंप्लीट करना है। ये देखिए ये हमने इस तरह से उल्टा उल्टा बुनते हुए दोनों साइड से हमने बुन लिया है। इसकी सिलाइयाँ हम गिनेंगे। ये देखिए हल्का सा हम इसे खींचेंगे तो हमें अलग अलग दिखाई देंगी ये लाइन, और इन लाइन को हम गिन लेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28। 28 लाइन हमारी ये हो गई, क्योंकि हमारे इसमें 28 फंदे थे, 28 ही लाइन हमने इसमें बना ली है। अब आगे हमें ये वाला पार्ट बनाना है इसका, तो उसके लिए हम सबसे पहले ये वाले जो जितने फंदे हमें बंद करने हैं उतने फंदे हम बंद करेंगे। यहाँ हमें 10 फंदे कम करने हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9। 9 फंदे हमारे कम हो गए। 10वां फंदा हम दूसरे कलर का धागा लगा लेंगे इसमें। दसवां फंदा हम ये वाले कलर से बंद कर देंगे, क्योंकि अब हमें आगे 4 सिलाई इसी कलर से बनानी है। उल्टी साइड पे हैं हम ये, तो हम ये उल्टा बुनेंगे। पहली सिलाई है हमारी, ये पूरी उल्टी बुन लेंगे।
दूसरी सिलाई हम सीधी तरफ से सीधी बुनेंगे। इस तरह से हमें ये चार सिलाई कंप्लीट करनी है। एक उल्टी बुन ली हमने सिलाई, अब ये सीधी है, फिर एक उल्टी बुनेंगे और फिर एक सीधी बुनेंगे। चार सिलाई हम ये वाइट कलर से कंप्लीट करेंगे। ये देखिए मैंने चार सिलाई कंप्लीट कर ली है, दो सिलाई सीधी बुनी, दो सिलाई उल्टी बुनी हमने। अब हम करेंगे ये पिंक कलर से। चार सिलाई हमें पिंक कलर से बनानी है, लेकिन देखिए कैसे बनाएंगे। ये हमारी उल्टी साइड है तो ये पहली सिलाई हम उल्टी ही बना लेंगे इसकी। इसकी मैं आपको चारों सिलाई करके दिखाती हूँ कि ये हमें कैसे करनी है। पहली हमारी सिलाई ये जा रही है, उल्टी साइड से उल्टी बुनेंगे। ये हो गई हमारी पहली सिलाई, उल्टी बुन ली हमने। अब हम आ गए सीधी तरफ। सीधी साइड पे भी हमें ये वाली सिलाई उल्टी ही बुननी है। पिंक कलर की दूसरी जो सिलाई है सीधी साइड से है और उल्टी बुनेंगे हम इसको इस तरीके से, तभी ये उभरी हुई आएगी। इसको हमने पहली सिलाई उल्टी तरफ से उल्टी बुनी, दूसरी तरफ सिलाई सीधी तरफ से भी उल्टी बुन रहे हैं। तीसरी सिलाई हम उल्टी तरफ आएंगे, वो भी हम उल्टी बुनेंगे। तीसरी सिलाई हमें उल्टी नहीं बुननी है। दो सिलाई हो गई हमारी ये, सीधी उल्टी तरफ से भी हमने उल्टी बुन ली और सीधी तरफ से भी हमने उल्टी बुन ली। अब फिर से हम उल्टी सिलाई पर हैं। तीसरी सिलाई है ये, उल्टी साइड पर सीधी सिलाई बुनेंगे हम। ये जो हमारी तीसरी सिलाई है उल्टी तरफ से सीधी बुनेंगे इस तरीके से। इसको हम कंप्लीट कर लेंगे। ये सिलाई बुनी हमने रॉन्ग साइड से बुनी लेकिन सीधी बुनी। अब आएंगे हम इसकी चौथी सिलाई पर। ये हमारी सीधी साइड है लेकिन सिलाई हम ये बुनेंगे उल्टी। पिंक कलर हमें ऐसे ही करना है। पहली सिलाई उल्टी तरफ से उल्टी बुनेंगे, दूसरी सिलाई सीधी तरफ से उल्टी बुनेंगे, तीसरी सिलाई उल्टी तरफ से सीधी बुनेंगे और चौथी सिलाई सीधी तरफ से उल्टी बुनेंगे।
ये हमारी हो गई पिंक कलर की चार सिलाई। चार सिलाई हमने वाइट से बुनी, चार सिलाई ही हमने पिंक कलर से बुनी। अब हम फिर उल्टी तरफ आएंगे और ये वाइट कलर से शुरू करेंगे। आठ सिलाई हमारी हो गई, चार वाइट और चार पिंक। यही आठ सिलाई हमें बार बार रिपीट करनी है। अब हम ये उल्टे साइड से आ गए, ये उल्टी बुनेंगे। वाइट सिलाई हमें उल्टी तरफ से उल्टी बुननी है और सीधी तरफ से सीधी बुननी है, सिंपल तरीके से। और पिंक सिलाइयाँ जैसे कि मैंने अभी यहाँ डिटेल में बताया, आप बिल्कुल वीडियो देख के वैसे ही बुनेंगे। इस तरीके से यही आठ सिलाई आप बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए, ये इस तरह से हमने वही आठ सिलाई रिपीट करते हुए ये लाइन बनाई है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये चार से छः लाइन तक, यानी कि न्यू बॉर्न बेबी के लिए बना रहे हैं तो आप चार लाइन बनाएंगे, उससे बड़े बच्चे के लिए बना रहे हैं तो छः लाइन, पांच लाइन बनाएंगे। मैंने इसमें छः लाइन बनाई है। एक डेढ़ साल के बच्चे के लिए मैंने ये बनाया है। अब मैंने इसमें से यहाँ से ये ये काट दिया है और ये फंदे हम बंद कर देंगे। अब बंद भी हम बहुत टाइट नहीं करेंगे, ढीले ढीले बंद करेंगे। सारे फंदे हमें ऐसे ही बंद करने हैं। दो दो फंदे, ये वाला फंदा इस सिलाई में लेंगे और एक इधर से लेंगे, दो फंदे का एक फंदा बना देंगे। बार बार यही रिपीट करेंगे तो हमारे ये सारे फंदे बंद हो जाएंगे। उसके बाद हम इसकी सिलाई करेंगे। इस तरीके से ये बंद हो गए। ये हमने बंद कर लिया। अब हम करेंगे इसकी सिलाई। उससे पहले बना लेते हैं हम एक पॉम पॉम जो हमें यहाँ लगाना है। इस तरह से दो उंगली पे धागा लेंगे और पचास या साठ बार हमें ये धागा इसमें लपेट देना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस।
साठ बार हमने ये धागा लपेट दिया। आप पचा, पचास बार भी लपेट सकते हैं इसमें, तो थोड़ा सा छोटा बन जाएगा ये पॉम पॉम। ये आपके चॉइस के ऊपर है या आपके पास ऊन कितनी है उस पर डिपेंड करता है। उसके बाद हम इसको यहाँ से एक अलग से धागा लेके इसको यहाँ टाइटली बांध देंगे। डबल ट्रिपल गांठ लगा देंगे इसमें ताकि खुले नहीं। उसके बाद करेंगे हम इसकी कटिंग। यहाँ से जो भी ये डबल धागे दिख रहे हैं सब काट देने हैं हमें। इस तरफ से भी ऐसे ही काटेंगे। और उसके बाद ये इस तरफ से मोड़ देंगे यहाँ से। और इसमें ये अगर इस टाइम पे भी आपको लगे कि आपने जो धागा बांधा है बीच में वो लूज़ लग रहा है तो उसको और टाइट कर देंगे, आप उसमें एक धागा और बांध देंगे। इसको इस तरीके से कर लेंगे और यहाँ पर एक धागा और बांध देंगे अगर आपको लगे कि ये अभी लूज़ रह गया, क्योंकि लूज़ नहीं रहना चाहिए वरना ये धागे निकल के पॉम पॉम इसका ख़राब हो जाएगा। इस तरीके से हम इसको बिल्कुल गोलाई कर देंगे इसकी, जहाँ जहाँ से भी हमें ये एक्स्ट्रा धागे दिखेंगे वहाँ वहाँ से हम इनको काट देंगे। देखेंगे आप इसको ऐसे करेंगे तो एकदम गोल पॉम पॉम बन जाएगा। ये अभी आपको थोड़ा सा ये इधर से ऐसा दिख रहा होगा, लेकिन जब ये हम अच्छे से इसको ऐसे मिक्स कर देंगे तो ये भी नहीं दिखेगा। इस तरह से हम इसकी अब हम इसकी करेंगे सिलाई। सिलाई हमें करनी है यहाँ से लेके, पहले हम ये वाली सिलाई करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक हम इसको सिल देंगे पहले, उसके बाद हम ये वाला पार्ट सिलेंगे। हम इसको यहाँ से सिलना शुरू करेंगे।
इस तरह से ये फंदे पकड़ते हुए जो भी हमारे फंदे ये बंद किए हुए या जो हमने उस तरफ फंदे डाले हैं वो पकड़ते हुए हम इसी तरीके से इसकी पूरी सिलाई कर देंगे। इस तरीके से ये देखिए ये यहाँ पर हमारा जुड़ गया। अब हमें सिलाई करनी है ये वाला पार्ट और ये वाला कोना, ये पिंक से पिंक तक हम मिला देंगे इस तरीके से। ये देखिए ये ऐसे है, इसको हमें ये वाले इस साइड कर लेना है और यहाँ का इस साइड करना है। पहले हम ये वाला सिल लेंगे और उसके बाद सिलेंगे हम इधर का पार्ट। ये देखिए ये हमने इतना सिल लिया है यहाँ पर। अब हम ये वाला पार्ट सिलेंगे। ये हमें थोड़ा सा खींचते हुए, यानी कि हमें इस तरह से ये पूरा ऐसे फैल के ना आए, इस तरह से करके सिलेंगे हम इसे। चाहे तो आप ये एक वाली लाइन में छोड़ दें, एक एक लाइन में इसकी ले लें तो ये और थोड़ा सा सिमटा हुआ आएगा। ये इस तरह से हमें इसको थोड़ा अंदर की तरफ लेते हुए सिलेंगे ताकि इसकी शेप अच्छी आए। देखिए इसको हमें ऐसे खुला नहीं सिलना है, थोड़ा थोड़ा इसको समेट के सिलेंगे इस तरीके से। ये नीचे का हमारा सिल गया। अब हमें सिलना है ये वाला पार्ट। इसके लिए हम यहाँ पॉम पॉम भी लगाएंगे, तो पॉम पॉम हमारा वाइट कलर का है, तो पहले हम सुई में वाइट धागा डाल लेते हैं, फिर हम इसको सिलेंगे। देखिए यहाँ से हम ये वाली पट्टी से सीधी तरफ से ले लेंगे, यहाँ से लेते हुए एक एक फंदे में से ये फंदा भरते हुए पूरा गोलाई में। और इनको यहाँ हम एक गांठ लगाएंगे और इस धागे को अच्छे से खींच देंगे टाइटली। ये टाइट खींच के हम इसमें एक गांठ लगा देंगे। अभी हम ये धागा काटेंगे नहीं इसमें से, क्योंकि हमें इसमें पम पम लगाना है। हम इसको सीधी तरफ से देख लेते हैं पहले। ये हम एक्स्ट्रा धागे इसमें से काट देंगे। देखिए यहाँ से ये फ्रंट पे से इस तरह से आ जाएगा और इसको हम यहाँ मोड़ देंगे। ये इसकी शेप आएगी। अब हम यहाँ पम पम लगा देते हैं। ये जो भी धागे आपको इधर उधर दिख रहे हैं, ये सिलाई से या क्रोशिया से जिस तरह से भी आप कंफर्टेबल हो, ये धागे हम पीछे की तरफ निकाल के इनको काट देंगे। पहले हम लगाएंगे ये पम पम। यहाँ से टाँका पीछे की तरफ लेके और पीछे एक गांठ लगा देंगे। देखिए ये हमारा पम पम लग के तैयार हो गया। अब ये वाले धागे भी हम, अब देखिए ये सफाई से रहें, इसे अब यहीं से काट देंगे अगर हम, तो ये फिनिशिंग भी नहीं आएगी और इसका खुलने का भी खतरा रहता है। तो हम पहले इसको ऐसे पीछे की तरफ सिलाई से या क्रोशिया से जिस तरह से भी आप चाहें उसको ऐसे थोड़ा दूर निकाल के ले आएंगे हम और तब इसको काटेंगे। देखिए ये हमारी socks तैयार हो गई।
ये देखिए इस तरह से इसकी फाइनल शेप दिखेगी। आप चाहें तो इसको ऐसे यूज़ करें, चाहे तो आप इसको इस तरह से यूज़ करें, चाहे तो आप इसको यहाँ से सिल भी सकते हैं अगर आप इसे लॉन्ग socks बनाना चाहें तो आपकी चॉइस है, आप किस तरीके से सिलना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं। तो ये देखिए ये पूरी जोड़ी हमारी बनके तैयार हो गई। उम्मीद है आपको ये अच्छे से समझ आया होगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.